वैश्वीकरण पिछले कुछ दशकों में दुनिया की आर्थिक वृद्धि और विकास के पीछे एक प्रेरक शक्ति रहा है। प्रौद्योगिकी के विकास और परिवहन में प्रगति के साथ दुनिया पहले से कहीं अधिक आपस में जुड़ गई है। हालाँकि वैश्वीकरण का महत्वपूर्ण सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय प्रभाव भी पड़ा है, जिससे यह महत्वपूर्ण सवाल उठता है कि हम अधिक संतुलित और न्यायपूर्ण भविष्य कैसे प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि हम 2050 की ओर देख रहे हैं, हमें वैश्वीकरण की चुनौतियों का सामना करना होगा और अधिक न्यायसंगत और टिकाऊ दुनिया की दिशा में काम करना होगा। वैश्वीकरण के सामने आने वाले प्रमुख मुद्दों में से एक अमीर और गरीब देशों के बीच बढ़ती असमानता है। जबकि वैश्वीकरण ने कई देशों में धन और आर्थिक विकास लाया है, इसने मौजूदा असमानताओं को बढ़ा दिया है, जिससे कई लोग पीछे रह गए हैं। इसे संबोधित करने के लिए हमें संसाधनों और अवसरों के अधिक न्यायसंगत वितरण की दिशा में काम करना चाहिए। इसका मतलब है कि शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और सामाजिक सुरक्षा जाल में निवेश करना, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि हर किसी के पास उन संसाधनों तक पहुँच हो जो उन्हें आगे बढ़ने के लिए आवश्यक है। इसका मतलब भ्रष्टाचार और कर चोरी जैसे मुद्दों से निपटना भी है, जो असमानता को कम करने के प्रयासों को कमज़ोर कर सकते हैं। वैश्वीकरण की एक और चुनौती पर्यावरण पर प्रभाव है। जैसे जैसे आर्थिक गतिविधि बढ़ती है, वैसे वैसे संसाधनों और ऊर्जा की मांग भी बढ़ती है, जिससे कार्बन उत्सर्जन और पर्यावरणीय गिरावट में वृद्धि होती है। इसे संबोधित करने के लिए हमें एक अधिक टिकाऊ और चक्रीय अर्थव्यवस्था की ओर संक्रमण करने की आवश्यकता है, जो अपशिष्ट को कम करने, रिसाइकिल को बढ़ावा देने और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का उपयोग करने पर केंद्रित है। नवीकरणीय ऊर्जा टिकाऊ भविष्य का एक महत्वपूर्ण घटक है, जो जलवायु परिवर्तन को बढ़ाए बिना बढ़ती ऊर्जा मांग को पूरा करने का एक तरीका प्रदान करती है। नवीकरणीय ऊर्जा में निवेश करके हम जीवाश्म ईंधन पर अपनी निर्भरता कम कर सकते हैं, जो अधिकांश ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार है। इसके लिए महत्वपूर्ण निवेश और पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों से हटकर बदलाव की आवश्यकता होगी, लेकिन लाभ स्पष्ट है: एक स्वच्छ वातावरण, बेहतर सार्वजनिक स्वास्थ्य और एक अधिक लचीली ऊर्जा प्रणाली। असमानता और पर्यावरणीय मुद्दों को संबोधित करने के अलावा हमें वैश्वीकरण के सामाजिक प्रभावों का भी सामना करना होगा। जैसे जैसे दुनिया अधिक परस्पर जुड़ी होती है, सांस्कृतिक मतभेद टकरा सकते हैं, जिससे सामाजिक तनाव और संघर्ष हो सकते हैं। इसे संबोधित करने के लिए हमें सांस्कृतिक समझ और सहिष्णुता को बढ़ावा देना चाहिए और अधिक समावेशी और विविध समाज की दिशा में काम करना चाहिए। इसका मतलब शिक्षा और सामाजिक कार्यक्रमों में निवेश करना है, जो विभिन्न संस्कृतियों और परंपराओं की समझ और स्वीकृति को बढ़ावा देते हैं। इसका समुदाय और अपनेपन की भावना को बढ़ावा देना और सामाजिक एकजुटता और आपसी सम्मान को बढ़ावा देना भी है। इसे कैसे हासिल किया जा सकता है? इसका एक उदाहरण समुदाय आधारित विकास परियोजनाओं जैसे पहलों के माध्यम से है, जो स्थानीय समुदायों की ज़रूरतों और दृष्टिकोण को प्राथमिकता देते हैं। निर्णय लेने की प्रक्रिया में स्थानीय लोगों को शामिल करके और उनके कौशल और क्षमताओं में निवेश करके हम अधिक न्यायसंगत और टिकाऊ विकास परिणाम तैयार कर सकते हैं। निष्कर्ष, जब हम भविष्य की ओर देखते हैं तो वैश्वीकरण अवसर और चुनौतियाँ दोनों प्रस्तुत करता है। अधिक संतुलित और न्यायपूर्ण दुनिया हासिल करने के लिए हमें संसाधनों और अवसरों के अधिक न्यायसंगत वितरण, अधिक टिकाऊ और चक्रीय अर्थव्यवस्था की ओर संक्रमण और सांस्कृतिक समझ और सहिष्णुता को बढ़ावा देने की दिशा में काम करना चाहिए। इसके लिए महत्वपूर्ण निवेश और हमारे रहने और काम करने के तरीके में बुनियादी बदलाव की आवश्यकता होगी, लेकिन लाभ स्पष्ट है, सभी के लिए अधिक न्यायसंगत, टिकाऊ और लचीला भविष्य। धन्यवाद।